Welcome to Instant Study channel. आज हम class 3 NCERT के EST की बुक से Poonam's Day Out रीड करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। माँ, please let me go to school today. I have been at home for the past 2 days. I am getting bored, said Poonam. Poonam बोल रही है, माँ प्लीज़ मुझे स्कूल जाने दो, मैं 2 दिन से घर पर रहकर बोर हो रही हूँ। But you still have fever, go outside and lie down on the cot, replied माँ। माँ ने कहा कि तुम्हें फीवर है, तुम बाहर जाओ और कॉट, कॉट मतलब खाट होता है, खाट पर आराम करो। Poonam feels asleep on the cot. Poonam खाट पर सो जाती है। Suddenly some things fell on her face. Poonam woke up at once and touch her cheek. Oh no, whose mischief is this? Poonam खाट पर लेट जाती है और तभी अचानक से उसके फेस पर कुछ चीज़ गिरती है आके। पूनम उठती है और अपने फेस को टच करने लगती है, बोलती ओ no, whose mischief is this? ये किसकी शैतानी है, ये किसकी शरारत है। मिसचीफ का मतलब किसकी बदमाशी या शैतानी होता है। Is it the crow और द पिजन? या तो यह क्रो होगा या तो वो पिजन होगा, वो ऐसा सोचने लग जाती है। तभी उसको, उसे ऐसा लगता है, it seems it's the crow, मुझे ऐसा लगता है ये क्रो की बदमाशी है। ये देखो बच्चों, यहाँ ये पेड़ दिया हुआ है, इस पेड़ में कितने सारे, अ, बर्ड्स बैठी हैं, स्क्वायरल बैठी है, मंकी है, बटरफ्लाई है, स्क्वायरल है, कितने सारे बैठे हुए हैं। Children learn at a lot from people and things in their environment. Through this lesson, children should be given an opportunity to observe nature, not just sit in the class and read their lesson. Okay? Poonam looked up. She saw many animals on the tree. Poonam ने देखा, उसने देखा कि बहुत सारे एनिमल्स ट्री पर बैठे हुए हैं। Which animals can you spot on the tree in the picture? Write down their names. बच्चों, आप वहाँ ट्री की पिक्चर पर कौन-कौन से एनिमल्स देख रहे हो, ये सब देखो और देखो और उसको राइट डाउन करो। देखो यहाँ यहाँ कौन-कौन से हैं। Pigeon, squirrel, crow, monkey, butterfly, sparrow, cuckoo, ant, है ना बच्चों।
Poonam picked up a leaf from the ground and wiped her cheek with it. But her cheek was still sticky. She touched, let me go and wash my face in the nearby pond. Poonam उठती है और देखती है कि अपने चेहरे को अपने हाथ से पोंछती है और देखती है कि कुछ चिपचिपा सा पदार्थ होता है जो से साफ़ नहीं हो रहा होता। तभी वो सोचती है कि चलो मेरे पास में जो पॉन्ड है उस पर वहाँ जाकर मैं अपना फेस वॉश करके आती है। देखो बच्चे हैं ये पॉन्ड है, ये पॉन्ड में पूनम अपना फेस वॉश कर रही है। इसमें पॉन्ड के पास गॉट है, टॉर्टाइज है, केव है, फ्रॉग्स हैं, बफेलोज हैं। Okay, next, which animal did Poonam see at the pond? Look at the picture and write their names. बच्चों देखो क्या क्या दिख रहा है हमें इस पिक्चर में। पूनम उस पिक्चर में क्या क्या देख रही है? क्रेन है, गॉट है, टॉर्टाइज है, buffalo, frogs, stork. In the book the word animal is used for insects, birds, reptiles and mammals. At this age, children cannot classify animals into different categories. Try to find out what children understand by the word animal. Encourage children to collect more detail of various animals. बच्चों इस पिक्चर में जितने भी एनिमल्स दिए हुए हैं वो इन उनके अलावा और भी इंसेक्ट्स हैं, एनिमल्स हैं, उनके पिक्चर्स आप कलेक्ट करिए, उनके बारे में नॉलेज लीजिए। Can you act like the animals seen at the pond? Which animal make what kind of sounds and movements? Try to make similar sounds. बच्चे यहाँ पे जो भी पॉन्ड के पास में एनिमल्स दिखाई दे रहे हैं उन सभी एनिमल्स के जिन सभी साउंड्स क्या आप निकाल सकते हैं, या फिर वो जिस तरह से मूवमेंट करते हैं, चलते हैं, कूदते हैं, उछलते हैं, जंप करते हैं, जिस तरह के साउंड निकालते हैं, क्या आप वैसा सिमिलर साउंड निकाल सकते हैं? ट्राई करिएगा। Different animal move in different way to go from one place to another place. Some animals walk, some crawl, some fly and some swim. For this, some animals use their feet, some use their wings, some animals even take the help of their tail. बच्चों सभी एनिमल्स डिफरेंट डिफरेंट तरीके यूज़ करते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस जाने के लिए। जैसे कुछ अपने पैरों से चल के जाते हैं, कुछ क्रॉल करते हैं। क्रॉल करना माने रेंगना, रेंग कर घुटने के बल पर जैसे छोटा बच्चा होता है क्रॉल करके एक जगह से दूसरा जगह जाता है ना, उस टाइप से। कुछ फ्लाई करते हैं, जैसे बटरफ्लाई फ्लाई करके जाती है, हनी बी, ये सारे इंसेक्ट्स जो हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस फ्लाई करके जाते हैं।
कुछ एनिमल्स होते हैं जो अपने पंखों से उड़ के जाते हैं, कुछ एनिमल्स होते हैं जो अपने पैरों से चल के जाते हैं, कुछ एनिमल्स तैरते हैं, कुछ एनिमल्स अपनी पूंछ की हेल्प से एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। तो बच्चों इसका you must have seen many animals to write which of them. यहाँ जितने भी एनिमल्स हैं देखें हम लोगों ने, आ, उन सब के बारे में हमको बताना है कि ये आ, कौन से एनिमल्स उड़ सकते हैं, कौन से फ्लाई कर सकते हैं। चलिए आगे हम फिल करते हैं। Can fly, parrot, crab, sparrow. Can crawl, कौन कौन से एनिमल क्रॉल्स करते हैं? लिजार्ड, लिजार्ड मतलब छिपकली। टर्टल, क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल मतलब, क्रोकोडाइल का मतलब तो सब जानते होंगे, मगरमच्छ। Can walk, horse, buffalo, cow. Can hop, frog जो फुदक फुदक कर चलते हैं, frog, kangaroo, rabbit. Have wings, eagle, parrot, sparrow. बच्चों ईगल, पैरोट, स्पैरो इनके विंग्स होते हैं ना, वो अपने पंखों से एक जगह से उड़ के दूसरी जगह पहुंचते हैं। हैव फीट, इन एनिमल्स के फीट होते हैं, ये अपने अपने पैरों की मदद से एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, जैसे ऑक्स है, काउ है, बेयर है। Have a tell, in in animals के टेल होती है, जैसे monkey, cow, buffalo. Animal live in different place, some any some animals live in the tree, some in water, some live on land, some live under the ground and some fly in the sky. Some animals even live in our houses. बच्चों कुछ एनिमल्स होते हैं जो पानी में होते हैं, कुछ ज़मीन पर होते हैं, कुछ पानी के अंदर होते हैं, कुछ आसमान में होते हैं, स्काई पर होते हैं। सम एनिमल्स होते हैं जो हमारे घरों में भी होते हैं। बच्चों यहाँ पर एक क्वेश्चन किया गया था, can you act like the animal seen at the pond, which animal make what kind of sounds and movements, try to make similar sound. तो इसका आंसर होगा, आंसर है yes I can act like the animal seen at the pond. Here the sounds made by the given animals. कुछ एनिमल्स के साउंड्स दिए हुए हैं, जैसे गॉट कैसे बोलती है गॉट, मैं मैं, ऐसा साउंड आप भी निकाल सकते हो ना। बफेलो, बफेलो कैसे बोलती है, ग्रंट। बफेलो काऊ की आवाज़ कैसी होती है, माँ करके चिल्लाती है ना। फ्रॉग, फ्रॉग कैसे बोलता है, क्रॉक क्रॉक। जब बारिश होती है, बारिश होने के बाद जब मेढक यहाँ वहाँ फुदकते निकलते हैं तो वो कैसे आवाज़ करते हैं, उसी तरह से। बच्चों आगे देखो एक पिक्चर दी हुई है। Look at the picture given below, colour the animal that do not live in our house. बेटा बच्चों इनमें से कुछ एनिमल्स दिए हुए हैं जो कि हमारे घरों में नहीं रहते हैं, उन एनिमल्स को आपको कलर करना है।
जैसे कि हॉर्स, हॉर्स हमारे घर में नहीं होता है, इस पर कलर करेंगे। मैं आपको हिंट दे देती हूँ, इस ये वर्क आप खुद से कर लेना। डॉग, डॉग तो हमारे घर पर होता है, हेन भी हमारे घर पे होती है। ईगल हम नॉर्मली नहीं पालते, ईगल पे कलर करेंगे आप। कैट है, कैट पर आप कलर नहीं कर, कलर नहीं करेंगे। कॉकरोच है, कॉकरोच हमारे घरों पे होता है, इस पर भी आप नहीं करेंगे। और रैट, रैट भी होता है। और एलिफेंट, एलिफेंट पे आप कलर करेंगे। बच्चों फिश पे आप कलर कर सकते हैं अगर आपके घर में फ़िश नहीं है। अगर कुछ बच्चों के घर फ़िश होती है तो वे कलर ना करें। लिजार्ड दी हुई है बच्चों, लिजार्ड भी हमारे घर पर होती है, उस पर भी कलर नहीं करना। डक, ये डक भी हमारे घर पर नहीं होती है। Here are some incomplete picture of animal, complete them and write their names below. बच्चों यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी हुई है जो कंप्लीट नहीं है, इन पिक्चर्स को आपको कंप्लीट करना है और उसके नेम लिखने हैं। तो बच्चों इन पिक्चर्स को कंप्लीट करने का काम आपका होगा। ओके, जैसे फर्स्ट पिक्चर क्या है, किस किस एनिमल की है? फर्स्ट पिक्चर डॉग की है, सेकंड है फिश की, थर्ड है कॉकरोच की। ओके, सो आप लोग इनकम्प्लीट पिक्चर्स को कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों, who am I, find my name in the crossword and put a circle around it. One example has been given. एक एग्जाम्पल आप लोगों के लिए दिया हुआ है और यहाँ पर कुछ क्रॉसवर्ड्स दिए हुए हैं, उनको आपको पढ़कर समझना है। चलो फर्स्ट है banana is what I am I sorry बच्चों, banana is what I love eating, I spend my time jumping and leaping. इसका आंसर होगा मंकी, जो कि फर्स्ट दिया हुआ है। बच्चों इन सब का आंसर दिया हुआ है जो कि मैं आगे के पेज में दी हूँ, सो आप लोग उसको कर सकते हैं। सेकंड है on the walls webs I weave where insect stick and can not leave. ये जो चीज़ है ये दीवार पर जाले बनाती है जिसमें कि छोटे छोटे इंसेक्ट्स आके फंस जाते हैं और वापस नहीं जा पाते। ओके, तो ये क्या होगा? Spider. Third, I remain awake the whole night and go to sleep in broad daylight. मैं पूरी रात जागता हूँ और सुबह होते सोता हूँ। बच्चों ये कौन होता है जो रात भर जागता है और दिन भर सोता है? आउल। नेक्स्ट है croak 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 is my sound, in water or on land I am found. बच्चों क्रॉक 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 किसका साउंड है? और ये वाटर और लैंड दोनों में पाया जाता है। क्या होगा? इसका आंसर होगा फ्रॉग। फिफ्थ है I appear after rainfall, have no feet so I crawl.
इसका मतलब है कि ये जो जीव है यह रेनफॉल के बाद आता है, बाद में निकलता है और इसके पैर नहीं होते हैं, ये क्रॉल करता है, ये रेंगता है। इसका आंसर होगा स्नेल। नेक्स्ट है six number, slow and steady is my pace, I always win when there is a race. बच्चों एक स्टोरी आपने बचपन से सुनी होगी, इसमें रेस का मतलब होता है धीरे धीरे चलना। कछुए और खरगोश की एक स्टोरी आपने बचपन से सुनी होगी। कछुए और खरगोश की जो रेस की स्टोरी थी उसमें कछुआ तेज चलने के बावजूद कछुए से हार जाता है। तो इसमें वही बताया गया है कि मैं बहुत धीरे धीरे चलता हूँ पर आई वॉन द रेस, मैं अपना, मैं रेस जीत जाता हूँ। इसका आंसर क्या होगा? टॉर्टाइज। ये देखो, इसका आंसर ये है। अब आप यहाँ से देखकर फिल कर सकते हैं। ओके बच्चों, चलो नेक्स्ट यहाँ पर बच्चों एक एक्टिविटी दी हुई है, let us have some fun in your notebook. बच्चों नोटबुक में आपकी एक एक्टिविटी दी हुई है, draw a picture an animal that you have seen. बच्चों ये एक्टिविटी सभी को करना बहुत पसंद है, तो ये आप खुद से जिस जिनको इंटरेस्ट है ये सब ड्रॉ करके एक छोटी सी एक्टिविटी खुद से करेंगे। ओके, नेक्स्ट है spend some time under a tree, observe the animals carefully, name the animals which can be seen. बच्चों यहाँ पर जो ट्री दिया हुआ था उस ट्री में कौन-कौन से एनिमल्स थे उन सबको ऑब्जर्व करना है ध्यान से और उन सब के बारे में हमें नीचे जो है उसको नोट डाउन करना है। ऑन द ब्रांचेस, ब्रांचेस में हमें क्या क्या दिखा था? Sparrow, monkey, crane. On the leaves, leaves पर कौन कौन से इंसेक्ट्स या क्या एनिमल्स थे? Grasshoppers, beetle, caterpillar. On the trunk, trunk पर कौन कौन से थे? Squirrel, termites, ants. On the ground, जमीन पर कौन कौन से थे? रैट, रैबिट, हेयर। हेयर मतलब जो खरगोश से थोड़ा बड़ा होता है ना उसे हेयर कहते हैं। Around the tree, cow, buffalo, goat. ये एनिमल्स अराउंड द ट्री थे, ट्री के आसपास थे। Now arrange these animals in the order of their size, smallest being the first. जो सबसे स्मॉल एनिमल होगा वो सबसे पहले होगा, देन उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा। फर्स्ट आएगा termites, second ants, third beetle, fourth caterpillar, fifth grasshopper, six sparrow, seven rat, eight squirrel, ninth crow, Tenth rabbit, eleventh hare, twelfth monkey, thirteenth goat, fourteenth cow और फिफ्टींथ बफेलो। ओके बच्चों, नेक्स्ट है jigsaw puzzle. In a jigsaw puzzle a picture is cut in such a way that one has to really think hard to fit the picture together. बच्चों ये जिग्सॉ पज़ल एक ऐसा पज़ल होता है जिसमें एक पिक्चर को इस टाइप से कट किया जाता है कि वो इसका शेप कुछ फिक्स नहीं होता, उसको किसी भी टेढ़े मेढ़े शेप में कट करके उसको फिर से चिपकाना होता है, वो होता है पज़ल। तो बच्चों यहाँ पर ये पिक्चर दी हुई है, चलो हम आगे रीड करते हैं। Now make a jigsaw puzzle using a picture of any animals. Place the picture on a cardboard. Now cut the cardboard along the edges of the picture. Cut this cardboard into unique, unequal, unequal pieces. Give these pieces to your friend. Ask them to put the pieces together and identify the animal. बच्चों ये जो पिक्चर दी हुई है, इस पिक्चर को किसी एक कार्डबोर्ड में आप चिपकाएंगे और फिर उसको कट करेंगे और अपने फ्रेंड को देंगे कि इसको आइडेंटी, इसको सारे पीसेस को टुगेदर करें, एक साथ सबको ज्वाइंट करें और फिर उसकी, उसको आइडेंटिफाई करें। ओके, आप ये वाला भी ले सकते हैं, इसके अलावा आप कोई और पिक्चर भी ले सकते हैं और उसको भी कर सकते हैं। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो देखकर, ये लेसन रीड करके समझ आया हो, पसंद आया हो, तो प्लीज़ लाइक करिए। Thank you.